नमस्कार दोस्तो मेरा आउल सास्त्री सौगत करता हूँ आपका अपने चैनल के अंदर दोस्तो आज मैं जो टोपिक आपको बताने जा रहा हूँ वो है कुंडली हम कैसे सीखें तो दोस्तो इतनी सरल टेकनीक से मैं आपको समझा सकता हूँ कि आप बड़े प्यार से ही अपन इसका ग्यान हो जाएगा शिर्फ आपको ये वीडियो द्यान से देखनी है तो दोस्तो शुरू करने से पहले मैं बताऊंगा आपको छे स्टेप का याद रखना है वो छे स्टेप क्या होते हैं पहला भाव दूसरी रासी तीसरा उंच और नीच के गहरा है चोथर डिगरी पाचवा मित्रो और सत्रू के बीच में क्या डिफरेंस है और गरहो का फल तो देखे दोस्तो अगर आपने छे स्टेप सीख लिए तो आप डेफिनेटली जो हैं सब कुछ जान जाएंगे और कुंटली के सबसे महत्तपूर्ण है दो चीज यानि स्टेप वन जिसे भाव कह जाता है कुंटली के अंदर और जो दूसरा और रासी और रासी के स्वाव तो यह दो पॉइंट आज मैं आपको कवर करने जा रहा हूं तो देखे सौपर्थम आपको समझना पड़ेगा कि कुंटली क्या है कुंटली के 12 भाव होते हैं और 12 भाव के अंदर ये पहला भाव तो इस तरह से 12 भाव होते हैं और कोई भी रासी जो है इन भाव के अंदर आती है और यहां से start होती है तो जो भी रासी यहां से start होगी उस लगन के वो जातक होगें वो मैं दूसरा step फिलाल मैं आपको भाव के बारे में बताता हूं तो देखें किसी भी कुटले के अंदर 12 जो मैं आपको बताने जा रहे हूं जो पहला बगशाए होता है यह होता है यह होता है आपका खुद का यह आपकी परश्णर्मिलिटी के बारे में हैं आपके बारे में हैं आपका बोलने का तरीक है कैसा हो होगा आपकी परस्शनलिटि कैसी होगी आपका सेभाव कैसा होगा आपका चरितर कैसा होगा तो यह मोटा मोटा समझे लिज zrobi यह ठोटल आप है यह सिर्फ आप के बारे में ही बताया जा रहा है जो नुबहर साथ-साथ नयजिए अपने परि बानी कैसी रहेगी तो यह जो दूसरा इस्तान होता है इसे धन का इस्तान बोला जाता है इसी परकर जो तीसरा इस्तान होता है कुंडली के अंदर यह परीशरम का होता है बहुत महनत का होता है और साथ-साथ छोटे भाई-बहन का भी यहां से परिनाम देख सकते हैं इसी पर कराम के लिए चीजे चहिए वो यहां से देखेंगे साथ साथ आपको यहां से माता का भी पता लगा सकते हैं इसी परकार जो पाच्वा होता है संतान भाव बोलता है संतान के साथ साथ यहां से आपको बुद्धी बुद्धी के साथ आपकी पढ़ाई पढ़ाई के साथ यहां पर लव रोमेंस इन सबका पता हम यहां से निकाल सकते हैं और आपका संतान कभी यहां से पता चल पता है कि आपके कितनी संतान होगी इसी परकार जो छटा भाव है यह अच्छा भाव नहीं होता कुंटली के अंतर ये दुरुगटना सत्रू लंबी विमारी कोट केचैरी इन सब का लेखा जोखा इस भाव से पता चलता है जो सात्वा भाव होता है ममित्रों ये देखा जाता है विवागी दरश्टी से बहुत मैतपून है अगर आप मेल है तो फिमेल का अगर आप पतनी है तो पती का तो इस परकार ये जो भाव है वैत करता है इसके साथ साथ यहां से पाटर्शिप का भी हम पता लगा सकते हैं इसी परकार जो आठवा है ये मृत्तु भाव बोला गया है मृत्तु के साथ चाह से मृत्तु तुल्ले कष्ट देखे गए है यह भागे इस्तान होता है और साथ-साथ पिता का भी यहां से पता चलता है जो दस्वा इस्तान होता है यह करम इस्तान वाना जाता है यहां से आपके प्रोफेशनल का आप वेवसाय करेंगे या फिर आप नोकरी करेंगे किस सिस्तर पर करेंगे किस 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 डिपार्टमेंट में आप जाएंगे तो इस इस्तान से पता लगा सकते हैं तो ये भी बहुत महत्रपून भाव है इसी परकार से जो ये जो ग्यारवा भाव होता है इसे बड़े भाई बहन का पता चलता है साथ साथ ये लक्सिमी का भी स्थान वाना जाता है आप कितनी इंकम जंद रेट करेंगे कितना पैसा कमाएंगे इससे आपकी सेविंग देखी जाती है और इससे आप कितना पैसा कमाएंगे सपोज करूं यहां से आपने 100 रुपे कमाए और यहां पे आपने आप मतलब 20 रुपे खर्च करें तो 80 जो जोड़े हो यहाँ पर आपकी saving हो रही है आप इस तरह से समझेए जो बारवा जो अस्थान होता है यहाँ से जेल यात्रा का भी पता लगाया जा सकता तो यह भी कुंडली के अंदर अच्छा नहीं होता तो आपको ध्यान देनी वाल तो वहाँ से आप पता लगा जा सकता है इस भाव के अंदर आपका विदेश यात्रा भी देखी गई है तो दोस्तो मैंने आपको बता दिया एक कुंडली के अंदर 12 भाव होते हैं और हर एक भाव के अंदर क्या-क्या चीजे छुपी हुई है तो आपको यह ध्यान दखना है जो दूसरा जो भाव है दोस्तों जो दूसरा जो स्टैप है अब इसकी बारी मैंने आपको टोटल बताया था छे स्टैप अगर आप सिख गए तो कुंडली जानना सीख जाएंगे देखिए सव पर्थम आपको देखना पड़ेगा कि रासी कितने परकार की होती है और गरहा किस तत्तू के बने है तत्तू इतना इंपोर्टेट नहीं है पहले आप समझे बारा परकार की रासी होती है पहली जो रासी होती है उसके गरहा उसके जो स्वामी गरहा होते है वो मंगल होते है इसी परकार जो दूसरी रासी होती है वो वरसब उसके जो स्वामी होते वो सुक्र होते हैं इसी परकार जो तीसरी जो रासी होती है मिथुन होती है इसके जो स्वामी होते है बुद करक रासी के स्वामी चंद्र पांच वी होते है सिंग इसके स्वामी सूरिय चटी होते है कन्या इसके स्वामी बुद तूला के सुक्र होते है वर्चिक के मंगल होत होते हैं मेन उसके स्वामी होते हैं गुरु तो आप में इसको नोडाउन कर लेज़ेगा nella देखा ağगा आपने टोटल 12 राशियां होती हैं और यह इनक्स把它 आपको एक चीज़ होड़ देखना है कि जादातर सब रास्यों को दो दो रास्यों को एक स्वामे मिले हैं सिर्फ करक और सिंग ही ऐसी रासी हैं जिनको एक-एक रासी के एक-एक स्वामे हुए हैं क्यूंकि मेश और वर्चिक इन दोनों रास्यों के स्वामे मंगल इसी परकार वर्चनप और तुला इन दोनों रासी के स्वामे सुक्र मिथुन और ये आपका कन्या इन दोनों रासी के स्वामे बुद्ध और इसी परकार धनू और मीन इन दोनों रासी के स्वामे गुरू मकर और कुम के स्वामे स्वाम में मिले हैं तो आपको यह ध्यान लखना एंटोटल 12 रासी होती हैं और कौण कौण से स्वामी होते हैं साथ ही साथ आप यह भी ध्यान कर लिजेगा कि किस वनिये जैसे जो मे से मे Franz मे इस राअग्नी वनिये यह अगनी तक न की यह इसभाकर सिंग अगनी वो चर सहभाव की रासी माने गई है, जो वर्सब है वो स्थिर सहभाव की माने गई है, जो मिथुन वो दिव सहभाव की रासी माने गई है, और इनका करम सेम रहेगा, जैसे पहली जो रासी है वो अगनी, दूसरी जो रासी होते है वो वर्सब प्रत्वी तत्व की बनी है, तो दोस्तों आपको दूसरी चीज आदो ही साथ ही साथ मैं आपको इनका नेचर बता देता हूँ, देखिए जो मंगल का जो नेचर होता है, ये आपका आतम बल है, जो आपको करने की जो इच्छा होती है, और जो आपके अंदर उर्जा होती है, साथ ही साथ ये खुन का भी क जुरूरी है या मंगल का परबल होना पोच जुरूरी है सुख्र से देखी जाती है तो आपके शुक्र बलवान है तो आपको सब सुक्सुईदा की जरूर प्राप्ति होगी कि ये सब भूतिक सुक्सुईदा की प्राप्ति देने वाला ग्रह है इसी परकार जो बुद्ध है वो आपकी बुद्धी अगर आप बुद्ध आपका श्ट्रोंग है तो आपकी बुद्धी मान होंगे अपनी बुद्धी की वज इसलिए चंद भी आपकी गुंडले के अंदर बल्वान होना पहुच जुरूरी है सूरिये से देखा जाते है आपका आत्म बल मंगल से देखा जाता है आपका जो आपकी उर्जा है जो आपका सारीरिक बल है और जो सिंग से देखा जाता है आपका आत्म बल आपकी आत्मा साथी साथ ये गुवर्मेंट महकमा भी इससे देखा जाता है अगर सूर्य स्ट्रोंग है तो आपको गुवर्मेंट नोकरी भी मिल सकती है साथी साथ पिता का भी सूर्य से देखा जाता है सूर्य पिता भी होता है इसी परकार आपने देखा गुरू होता है ज्यान, आपको ज्यान कैसा अरजित करेंगे, साती साथ गुरु से आपके बडह, आपके गुरु जन, ये सब चीजों का गुरु कारक है, सनी का थोड़ा सनी होते हैं नियाए के लिए सनी से देखा जाता नियाए साती साथ संगर्स आप जिंदकी के अंदर अगर संगर्स करने के बाद जो आप काभिल बनते हैं वो सनी की वज़े से बनते हैं साथी साथ ये 36 साल के बाद आपका भाग्यों दे करता है क्योंकि काफी दीमी परवती से ये चलने वाला ग्रह है तो दोस्तों आज आपने दो स्टैप देख लिए अब धीरे धीरे मैं आपको इस सारे स्टैप बता दूगा फिर कैसे आप कैलकुलेशन करोगे वो आप सीख जाओगे तो ये जो वीडियो है पहुत इंपोर्टेंट है दोस्तों आगली वीडियो में जो बता हूँगा वह भी पहुत इंपोर्टेंट होगी तो प्लीज इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजे और बैल आइकन को भी जरूर प्रेस कर दीजेगा ताकि जो आने म